देव क्लासेस स्पेशल में सभी छात्रों का हार्दिक स्वागत है। आज आप देखने जा रहे हैं कक्षा टेंथ की निर्देशांक ज्यामिति। निर्देशांक ज्यामिति में सबसे पहले आपको कार्तीय तल देखना है। कार्तीय तल क्या होता है? कार्तीय तल का मतलब एक आपकी एक्स अक्ष होगी और एक आपकी वाई अक्ष होगी। इसके अंतर्गत में ध्यान दीजिएगा, समतल में स्थित किसी भी बिंदु पर यदि दो रेखाएँ स्थित है, यदि ये समतल है, इसमें यदि दो रेखाएँ स्थित हैं तो इस प्रकार तल आपका क्या कहलाएगा? कार्तीय तल कहलाएगा। और कार्तीय तल के अंतर्गत कुछ चीज़ें आपको और ध्यान देनी है। ये आपकी एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा होती है, ये आपकी वाई अक्ष की धनात्मक दिशा होती है, ये आपकी एक्स अक्ष की ऋणात्मक दिशा होती है, ये आपकी वाई अक्ष की ऋणात्मक दिशा होती है। अब यहाँ पर चिन्हों का निर्धारण भी हमें सीखना है कि किसी किसी सवाल में पूछा गया जो महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो उसके लिए हम लोग पहले देख लेते हैं। यदि हम इस चतुर्थांश की बात करें तो ये हमारा प्रथम चतुर्थांश कहलाता है। कैसा? ये हमारा प्रथम चतुर्थांश है और ये हमारा बनता है द्वितीय, ये हमारा तृतीय चतुर्थांश बनता है और ये हमारा बनता है चतुर्थ। यदि हम प्रथम चतुर्थांश की बात करें तो आप देखते हैं कि हम एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा में आगे बढ़ते हैं और फिर वाई अक्ष की धनात्मक दिशा में आगे बढ़ते हैं। यदि हम इस प्रकार की गति करते हैं कि एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा में और फिर वाई अक्ष की धनात्मक दिशा में, तो आप देखते होंगे कि यहाँ पर भी प्लस और यहाँ पर भी प्लस। इसका मतलब प्रथम चतुर्थांश में भुज व कोटि, भुज कहते हैं एक्स को, तो ये एक्स की दिशा क्या कहलाएगी? ये कहलाएगा भुज, तो ये भी धनात्मक होगा। और वाई, वाई का मतलब ऊपर की तरफ चलेंगे तो वाई होगा, ये कहलाएगी आपकी कोटि, तो ये भी क्या होगी? धनात्मक होगी। तो आप कह सकते हैं कि प्रथम चतुर्थांश में भुज व कोटि दोनों आपकी धनात्मक होती हैं। ठीक है, अब दूसरे में देख लेते हैं, यहाँ देख लेते हैं, जब हम एक्स अक्ष की विपरीत दिशा में चलते हैं तो ये इसकी ऋणात्मक दिशा कहलाती है। इससे यदि हम ऊपर की तरफ जाएंगे तो हमको द्वितीय चतुर्थांश मिलेगा। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर x का मान तो ऋणात्मक होता है क्योंकि हम x की ऋणात्मक दिशा में आए, लेकिन हम ऊपर की तरफ जाते हैं तो ये y की धनात्मक दिशा होती है, तो यहाँ पर y का मान कैसा होता है? प्लस। तो आप कह सकते हैं द्वितीय चतुर्थांश में भुज का मान ऋणात्मक जबकि कोटि का मान धनात्मक होता है।
इसी प्रकार आप तृतीय चतुर्थांश में आके देखें, ये हम एक्स अक्ष के ऋणात्मक दिशा में आगे बढ़े और इसके बाद यदि हम नीचे की तरफ आते हैं तो हमको तृतीय चतुर्थांश मिलेगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि x का मान भी ऋणात्मक और नीचे की तरफ आ रहे हैं तो y का मान भी ऋणात्मक, इसका मतलब तृतीय चतुर्थांश में भुज व कोटि दोनों आपके ऋणात्मक होते हैं। इसी प्रकार आप चौथे को ऑटोमेटिक बता सकते हैं कि चौथे में देखिए एक ऋण है और एक धन, या फिर ऐसा कह सकते हैं कि सबसे पहले हम एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा में आगे बढ़ते हैं और फिर वाई अक्ष की ऋणात्मक दिशा में आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर भुज का मान धनात्मक और कोटि का मान ऋणात्मक होगा। तो सभी छात्र ध्यान से देखिएगा, इसमें बहुत सारे प्रश्न ऐसे बन जाते हैं जैसे आपको एक मान दे दिया गया, मैं एग्जाम्पल ले लेता हूँ। यहाँ पर एक मान दे दिया गया कि माइनस तीन कॉमा चार बिंदु किस तल में स्थित है, माइनस तीन कॉमा चार किस चतुर्थांश में स्थित है। तो आप देखिए यहाँ पर भुज का मान ऋणात्मक जबकि कोटि का मान धनात्मक है। तो ऐसा कौन सा चतुर्थांश है जहाँ पर भुज का मान ऋणात्मक और कोटि का मान धनात्मक होता है? तो ये आपका द्वितीय चतुर्थांश होगा। ये देखिए यहाँ पर भुज का मान ऋणात्मक और कोटि का मान धनात्मक होता है, इसलिए इसमें आप आसानी से लिख सकते हैं कि हमारा द्वितीय चतुर्थांश में स्थित होगा। यदि दूसरा मान ले लें, यदि किसी ने कहा माइनस एक कॉमा तीन या फिर माइनस तीन ले लें, माइनस एक कॉमा माइनस तीन किस चतुर्थांश में स्थित होगा? तो ध्यान दीजिएगा किस चतुर्थांश में भुज और कोटि दोनों ऋणात्मक होते हैं। तो आपको पता है कि भुज और कोटि दोनों ऋणात्मक होते हैं तृतीय चतुर्थांश में, इसलिए हमारे यहाँ पर उत्तर क्या होगा, तृतीय चतुर्थांश। इस प्रकार यदि कभी पूछा गया कि दो कॉमा तीन, इसका मतलब है कि भुज और कोटि दोनों धनात्मक हैं। भुज और कोटि जब दोनों धनात्मक होंगे तो ये किस चतुर्थांश में होंगे? तो सभी का आंसर क्या होगा, प्रथम चतुर्थांश। इसका मतलब ये छोटी सी परिभाषा जो मैं आपको बताना चाहता था निर्देशांक के माध्यम से, ये आपको समझ में आ गई होगी। ये प्रश्न आपका पूछा जा सकता है, आपको एक बिंदु दे देगा और पूछेगा ये बिंदु किस चतुर्थांश में स्थित है, तो आप आसानी से इसको बता सकते हैं। इसके बाद में कुछ प्रश्न और भी हैं, हम देखते हैं आगे। इसके बाद में कुछ और नियम भी हैं, जैसे इसी निर्देशांक में आपसे पूछ सकता है किसी दो बिंदुओं के बीच की दूरी। मैं फिर से एक चित्र बनाता हूँ जिससे इस प्रकार का एक निर्देशांक दिया गया है। आपको एक बिंदु कोई भी दे दिया गया, मान के चलिए कि ये कोई एक बिंदु है और एक बिंदु यहाँ पर कोई है।
इस बिंदु को यदि हमने मिला दिया, इसके कुछ भी निर्देशांक दिए गए हैं, मान के चलिए एक्स वन और वाई वन है और एक्स के एक्स टू और वाई टू है। आपसे पूछा गया कि इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी क्या होगी, तो ये एक्स अक्ष है, ये आपकी वाई अक्ष है। ये आपको चित्र बनाने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन फिर भी समझने के लिए मैंने आपको बनाया है। यदि कभी भी दो बिंदुओं के बीच की दूरी आपसे पूछी जाए, इस कंडीशन में आप एक सूत्र का प्रयोग कर सकते हैं। बीच की दूरी को हम डी से लिखते हैं। डी का एक सूत्र आपने पढ़ा होगा, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। यदि आप इसको लगा देंगे तो आसानी से आपका बीच की दूरी निकल सकती है। ये सूत्र अभी तक आपने रटे होंगे, आपको बताए गए होंगे और आपने रट लिया होगा, लेकिन इस सूत्र की उत्पत्ति कैसी हुई, आइए आज हम इसको भी देख लेते हैं। यदि हम इसको आगे बढ़ा दें और इसको आगे बढ़ा दें, इसके बाद में हम इसको मिला देते हैं, तो ध्यान दीजिएगा, यदि ये दूरी आपकी एक्स वन है तो ये दूरी कितनी हो जाएगी आपकी एक्स टू। यदि हमने इसको एक्स वन माना तो ये क्या हो जाएगी, एक्स टू हो जाएगी। तो इस प्रकार हमारी ये जो दूरी हुई बीच की, ये कितनी हो गई, x two minus x one. ये जो दूरी हो गई, जो बीच की दूरी है, ये कितनी हो गई आपकी x two minus x one. ठीक है, इसके बाद में अब हम वाई अक्ष में देखते हैं। वाई अक्ष में ये कुल दूरी कितनी है, ये है वाई टू और ये क्या है आपकी वाई वन। यहाँ पर हम लोग क्या आए, ये आपकी वाई वन हो गई और ये आपकी मैक्सिमम दूरी की क्या हो गई, वाई टू हो गई। तो ये जो बीच की दूरी बनेगी, यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो दूरी बनेगी, ये आपकी कुल वाई टू है और ये कितनी है, ये आपकी वाई वन है। तो आपको y two minus y one रख देना है। इस प्रकार आपकी दूरी बन जाएगी। अब ये सूत्र बना तो बना कैसे, आपने पाइथागोरस प्रमेय पढ़ी होगी, आपने पाइथागोरस प्रमेय पढ़ी होगी, उसमें क्या होता है, कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। तो कर्ण का मान यहाँ पे हमने इस दूरी को कितना मान लिया, मान के चलिए ये हमारी डी है, तो कर्ण की जगह हम लिख सकते हैं डी स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर। लंब स्क्वायर क्या था, लंब यहाँ था y two minus y one, आप इसको भी लिख सकते हैं। तो y two minus y one का होल स्क्वायर प्लस आधार कितना था आपका, x two minus x one का होल स्क्वायर। अब यदि हम डी को डी का वर्ग अलग करेंगे तो डी बराबर बन जाएगा under root y two minus वाई वन का whole square plus x two minus x one का होल स्क्वायर। आपको सूत्र सिद्ध करना भी मैंने आपको बता दिया कि आखिर इस सूत्र की व्युत्पत्ति कैसे हुई, कहाँ से ये सूत्र आया, क्योंकि अभी तक आपने सिर्फ रटा होगा, लेकिन आज के बाद आपको रटने की आवश्यकता नहीं, ये सूत्र आपको ऑटोमेटिक समझ में आ गया होगा। आगे से आप आसानी से सवालों को हल कर सकते हैं। अगले तरीके में आप सीखेंगे विभाजन सूत्र के बारे में। विभाजन सूत्र इसी निर्देशांक के अंतर्गत दो प्रकार के होते हैं। पहला विभाजन होता है आपका अंतः विभाजन और दूसरा होता है आपका बाह्य विभाजन। इन दोनों को हम लोग समझ लेते हैं, सूत्र को याद करने की आवश्यकता नहीं है। यदि आपने समझ लिए तो सारी चीज़ें आपसे ऑटोमेटिक बन जाएंगी। अंतः विभाजन का मतलब है कि हमने कोई भी दो बिंदु ले लिए, ये बिंदु ए है और ये बिंदु हमारा बी है। मान के चलिए बिंदु ए के निर्देशांक हमारे हैं एक्स वन और वाई वन और बिंदु बी के निर्देशांक हमारे एक्स टू और वाई टू। यदि दो बिंदुओं के निर्देशांक दिए गए हैं और हमें अंतः विभाजन, सबसे पहले हमें अंतः विभाजन निकालना है, तो अंतः विभाजन का मतलब इन्हीं दो बिंदुओं के बीच में हम कोई बिंदु मान लेते हैं। मान के चलिए ये बिंदु हमारा है P, इस बिंदु को मान लिया और इस बिंदु के निर्देशांक भी हमने क्या मान लिया अपने मन से, x और y। देखिए इसके हमने एक्स वन वाई वन माने, इसको हमने एक्स टू वाई टू मान लिया, तो हमने इसको x और y मान लिया। अब दूरी मानते हैं, दूरी का मतलब अब हमें नहीं पता कि किस अनुपात में विभाजित है, इसलिए हम इसको एम वन व एम टू मान लेते हैं। विभाजन बिंदु हैं कितने, एम वन व एम टू। यदि इस कंडीशन में सूत्र होता है आपका, तो आप x का मान जो ये वैल्यू है ये आपकी निकलेगी x equal to M one x two plus M two x one बटे M one plus M two. ध्यान दीजिएगा ये निकलेगा आपको। और y के निकलेंगे y equal to M one y two plus M two y one बटे M one plus M two. ये तो थे आपके अंतः विभाजन। आपने देखा होगा किसी एक रेखा को खींचकर उस रेखा के अंतर्गत हम किसी बिंदु को मानते हैं और उस बिंदु के निर्देशांक यदि हमने x और y माने हैं तो उनका अंतः विभाजन कितना होगा, एम वन व एम टू होगा। इस प्रकार हमने x y के निर्देशांक निकाले। इस सूत्र को रखकर आप अंतः विभाजन वाले किसी भी सवाल को हल कर सकते हैं। अब चलते हैं y विभाजन की तरफ।
बाह्य विभाजन। यदि बाह्य विभाजन की बात करें तो ध्यान दीजिएगा कि आप किसी भी दो बिंदु को मान लीजिए, मान के चलिए ये बिंदु ए है और ये बिंदु हमारा बी है। बिंदु ए के निर्देशांक हैं एक्स वन और वाई वन और बिंदु बी के निर्देशांक हैं एक्स टू और वाई टू। ठीक है, यदि बाह्य विभाजन कर रहा है तो रेखा से दूर कोई बिंदु एक पी मान लीजिए जिसके निर्देशांक है एक्स व वाई। अब हमें अंतः विभाजन करना है तो ये हमारी कुल दूरी कितनी है, कुल दूरी को आप मान लीजिए एम वन, तो हमारी जो आधी दूरी होगी यहाँ से यहाँ तक, इसको हम क्या करेंगे एम टू मान लेते हैं। इस कंडीशन में जो हमारा सूत्र बनेगा, बाह्य विभाजन में हमेशा आपको उस रेखा से बाहर कोई बिंदु लेना है। इस कंडीशन में हमारा सूत्र क्या बनेगा, x का मान निकालना है तो बनेगा M one X two minus M two X one बटे M one minus M two. इसी प्रकार y बिंदु के बनेंगे M one Y two minus M two Y one बटे M one plus M two, sorry plus नहीं होगा माइनस होगा यहाँ पर। ये दोनों आपके सूत्र होंगे। निर्देशांक ज्यामिति में इतने सूत्रों से हम आपको इतने सवाल लगाने बता देंगे कि आपकी परीक्षाओं से कोई भी प्रश्न बाहर नहीं जाएगा। एक दो सूत्र और बचे हैं, हम उसको भी देख लेते हैं, फिर हम आपको सवाल बताते हैं। इसके बाद में आपसे एक चीज़ और पूछ सकती है, क्या पूछी जा सकती है, मध्य बिंदु के निर्देशांक। मध्य बिंदु का मतलब ए बी कोई एक रेखा है जिसके निर्देशांक हमारे एक्स वन व वाई वन और एक्स टू व वाई टू हैं। यदि हम इसके मध्य बिंदु के निर्देशांक मतलब बिंदु पी मान लें, यदि हमें इसके निर्देशांक एक्स व वाई निकालने होंगे, एक्स व वाई निकालने होंगे तो हम क्या निकालेंगे, एक्स बराबर X one plus X two बटे दो इंटू वाई बराबर Y one plus Y two बटे दो। इस प्रकार हम मध्य बिंदु के निर्देशांक निकाल सकते हैं। एक इस सूत्र का प्रयोग होगा और एक लास्ट सूत्र है और उसी सूत्र से दो चीज़ें बनेंगी। यदि आपको कोई भी त्रिभुज दिया हो या आपको कोई भी तीन बिंदु दिए गए हों ए बी सी और उसके निर्देशांक क्रमशः क्या हों, X one Y one X two Y two और एक्स थ्री वाई थ्री। यदि आपके ये निर्देशांक हों तो आपके त्रिभुज का क्षेत्रफल बनेगा। त्रिभुज का क्षेत्रफल क्षेत्रफल क्या बनेगा? एक बटे दो। सबसे पहले मानिए एक्स वन, इसको बड़ा कोष्टक लगाएंगे हम यहाँ पे, या मंझला कोष्टक भी लगा सकते हैं। ये बनेगा आपका एक्स वन और कोष्टक में बनेगा y two minus y three. ध्यान दीजिएगा यहाँ पर हम वन मानेंगे तो अंदर मानेंगे टू और थ्री। फिर यहाँ प्लस लीजिए, फिर हमने लिए एक्स टू, ये हो जाएगा y three minus y one. इसी प्रकार एक्स थ्री लेंगे, ये हो जाएगा y one minus y two. इस प्रकार ये आपके त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र है। एक कंडीशन और भी देखिएगा, इसी में आपसे पूछ सकता है कभी कभी संरेख की स्थिति। संरेख का मतलब होता है ये तीनों बिंदु हमने अलग अलग डायरेक्शन में लिए हैं, यदि ये तीनों बिंदु एक ही दिशा में हों, मतलब सीधी रेखा में हो, तो उस कंडीशन में त्रिभुज का क्षेत्रफल या क्षेत्रफल क्या पूछ सकता है। यदि संरेख की स्थिति में होंगे तो आपका त्रिभुज के क्षेत्रफल का मान हो जाएगा जीरो। इसका मतलब क्या लिख सकते हैं हम, जीरो बराबर एक बटे दो कोष्टक में x one y two minus y three plus x two y three minus y one plus x three y one minus y two. या फिर हम इसको कुछ और भी लिख सकते हैं, एक बटे दो को हम समाप्त कर देंगे क्योंकि जीरो दूसरी तरफ है, तो हम इसको लिख सकते हैं एक्स वन कोष्टक में y two minus y three plus x two y three minus y one plus x three y one minus y two बराबर जीरो। ये आपका है संरेख का सूत्र। ये इस वीडियो में हमने टोटल निर्देशांक के सूत्रों को सीखने का प्रयास किया और उम्मीद करते हैं सभी छात्रों ने बहुत कुछ आज सीखा होगा, क्योंकि आज के बाद जो दूसरा पार्ट आप हमारा इस वीडियो का देखेंगे उसमें आप सवालों को सीखेंगे और हम गारंटी देते हैं कि 10 से 12 सवाल आपको लगाने हैं और निर्देशांक से कोई भी सवाल आपकी परीक्षाओं में आ जाएगा। आप नो डाउट किसी भी सवाल को छोड़ने वाले नहीं हैं, हर सवाल आपका 100% बनेगा, इसकी हमारी जवाबदारी है। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो और हेल्पफुल हो आपके लिए तो आप वीडियो को लाइक करें, अपने सभी दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।